दोस्तों नमस्कार, मैं हूं dhanesh और स्वागत है आपका Krishak india krishak bharat में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो लोग सही तरीका से Poultry farming करते हैं वो लोग पहले से क्या-क्या तैयारी करके रखते हैं, या तो अच्छी Poultry farming करने के लिए हमें क्या-क्या तैयारी पहले से करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों आज के इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप Poultry farming हकीकत में करना चाहते हैं तो अगर आप पहले से तैयार नहीं रहेंगे उसके लिए तो आपको आगे चल करके नुकसान हो सकता है। और जो लोग अनमाने ढंग से अपने काम को शुरू करते हैं वो लोग हंड्रेड परसेंट अनसक्सेस हो जाते हैं, उनको सक्सेस नहीं मिलता है। इसलिए आप सही तरीका से सही जानकारी के साथ Poultry farming करेंगे तो बिल्कुल आप सक्सेस होंगे। तो चलिए हम देखते हैं कि क्या-क्या हमें करना चाहिए जिससे कि हम एक सक्सेसफुल Poultry farming को अंजाम दे सकें। दोस्तों सबसे पहले अगर आप Poultry farming करना चाहते हैं तो आपको पूरी तैयारी जो है वो पहले से करनी पड़ेगी, जिसमें Chuja आने से पहले अपने सेट को पूरी तरह से जीवाणु रहित कर लें, यानी कि दवाई का छिड़काव अपने सेट पर कर लें। उसके बाद ड्रिंकर फीडर को आप सेट कर लें। और दोस्तों सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है दाना का आप पहले से भंडारण करके रखें, क्योंकि कई किसान साथी करते हैं कि जब Chuja लेने जाते हैं और उसी साथ में एक बोरी प्री स्टार्टर दाना लेकर के आ जाते हैं और उसको आठ दिन खिलाते हैं, फिर उसके बाद जो है दाना लेने जाने के लिए समय नहीं मिल पाता और जो उनके पास पहले से रहता है कोई या कहीं से जुगाड़ करके फिनिशर दाना को ले आते हैं और उसी को पीस करके मुर्गियों को आठ दिन के बाद ही खिलाना स्टार्ट कर देते हैं। तो ऐसे में जो है आपका Chuja का ग्रोथ सही तरीके से नहीं हो पाएगा और उनको कई तरह की बीमारी पकड़ लेगी। तो इसलिए आप दोस्तों कम से कम पंद्रह दिन प्री स्टार्टर आपके मुर्गियों को दें, तभी वो सही तरीके से ग्रोथ कर पाएंगे और उनमें जो है इम्यूनिटी पावर डेवलप हो पाएगी। दोस्तों आप अगर सीरियसली फार्मिंग करना चाहते हैं तो आपको दवाइयों के बारे में हल्की फुल्की नॉलेज होना चाहिए। वो आप यूट्यूब के माध्यम से भी ले सकते हैं या तो आपका कोई दोस्त Poultry farming करता हो तो उससे भी जा करके ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा कि कई किसान साथी ऐसे होते हैं जो इस तरह के video को देखते हैं जिसमें बोला जाता है कि पाँच सौ मुर्गी पालिए और एक लाख रुपया कमाइए, या तो एक हज़ार मुर्गी पालिए दो लाख रुपया कमाइए। इस तरह के video को ज़्यादा देखा जाता है और जिसमें बीमारियों के बारे में बताया जाता है, यानी कि जिसमें सही जानकारी आपको दी जाती है उसको नहीं देखा जाता। मेरा ही जो वीडियो है आप चैनल में जा कर के देखिए, मैंने कई सारे वीडियो ऐसे बनाए हैं जिसमें बीमारियों के बारे में बताया है, तो उसमें बहुत ही कम व्यू आया हुआ है। तो ऐसा ना करें, अगर आप Poultry farming करना चाहते हैं तो आप जो बीमारी के बारे में बताया जा रहा है, जो Poultry farming से रिलेटेड अच्छी जानकारी जो है उसको देखें, ना कि आप पाँच सौ मुर्गी पालिए और पाँच लाख रुपया कमाइए। इस तरह की फालतू चीज़ों के ऊपर आप अपना कीमती वक्त को बर्बाद ना करें। दोस्तों अगर आप सही तरीका से Poultry farming करना चाहते हैं तो भूसी को पहले से ला करके रख लिए रहें, क्योंकि अगर आप बरसात में Poultry farming की सोचते हैं तो आपको पता ही होगा कि राइस मिल में जो भूसी है वो अंदर में नहीं होता है, बाहर में होता है, और जब पानी गिरता है तो उसके ऊपर ही गिरता है, क्योंकि उसको ढक करके नहीं रखा जाता है। इसलिए आप कोशिश करें कि आप ऐसे मौसम में अपने शेड में भूसी को स्टोर करके रखें जिस मौसम में थोड़ा सस्ता होता है, यानी कि जो धान का सीजन होता है उस टाइम पहले से स्टोरेज करके रख लें। और अगर आउट सीजन में आप भूसी लाएंगे तो वो महंगा भी पड़ेगा और दूर से जा कर के लाना पड़ेगा। तो इसलिए आप सही मौसम का चुनाव करके आप भूसी को पहले से स्टोर करके रख सकते हैं।
दोस्तों, इसके अलावा आपको अपने क्षेत्र के हिसाब से ब्रीड का चुनाव करना है अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो, क्योंकि कई एरिया में ऐसा होता है कि जो मोटा पैर वाला Murgi होता है, जैसे कि वनराज हो गया, Ffg हो गया, डीपी क्रॉस हो गया, इनका कोई डिमांड नहीं होता है, सिर्फ पतला पैर वाले Murgi का डिमांड होता है, जैसे कि सोनाली, कड़कनाथ या तो प्योर देसी। तो एक दिन आप फार्मिंग शुरू करने से पहले अपने आसपास के मार्केट में कौन से ब्रीड का ज़्यादा डिमांड है उसका पता लगाएं, यानी कि आप कट्टर लोगों के पास जा करके पता लगाएं कि कौन सा Murgi क्या रेट में बिकता है और कौन से रेट में आप लोग खरीदते हो। तो ऐसा करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमारे एरिया में कौन से Murgi का डिमांड ज़्यादा है। दोस्तों, जैसे कि मैं ज़्यादातर वीडियो में कहता हूं कि आप कम Murgi से अपना फार्मिंग स्टार्ट करें, उसके बाद जैसे अनुभव होते जाएगा तो फिर उसको बड़ा रूप दे सकते हैं। तो ये भी एक मंत्र है सक्सेसफुल poultry फार्मर बनने का। और क्यों हमें कम Murgi से फार्मिंग स्टार्ट करना चाहिए, इसके लिए मैं वीडियो बना चुका हूं, तो चैनल में जाकर के आप देख सकते हैं, या तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल दूंगा, वहां से भी आप देख सकते हैं। कई किसान साथी जो है बिना वैक्सीनेशन के Poultry farming करते हैं, उस चीज़ को देख करके हम भी सोचते हैं कि हम भी बिना वैक्सीनेशन के Poultry farming कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप सीरियसली Poultry farming करना चाहते हैं तो इस चीज़ का बिल्कुल ना सोचें, आप वैक्सीनेशन जरूर करें, क्योंकि अगर वैक्सीनेशन नहीं करते हैं और आपके Murgi को, जैसे कि आपने वैक्सीन Ranikhet का वैक्सीन नहीं किया है और Ranikhet का बीमारी आ गया, तो उसमें आपको पता है कि 80 से 100 परसेंट तक की मोर्टेलिटी है। तो आप ऐसा रिस्क न लें। अगर आप पहली बार Poultry farming कर रहे हैं तो खास करके इस चीज़ का ध्यान दें, आप वैक्सीनेशन जरूर करें, तभी आप आगे चल करके सही तरीका से Poultry farming कर पाएंगे। दोस्तों, इसके अलावा आपको तुरंत सक्सेस हो जाऊंगा ऐसी सोच नहीं रखना है। कई लोग सोचते हैं कि Chuja लाऊंगा, उनको पालूंगा, बड़ा करूंगा, उसके बाद जैसे ही उसको सेल करूंगा मेरे पॉकेट में पैसा आ जाएगा। ऐसी सोच आपको बिल्कुल नहीं रखना है। आपको कम से कम साल भर उसके लिए समय देना पड़ेगा, क्योंकि आपको मार्केटिंग सीखते तक कम से कम साल भर लग जाएगा। और Deshi murgi palan में सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो है पेशेंस, यानी कि धैर्य। अगर आप में धैर्य नहीं है तो आप इस काम को नहीं कर पाएंगे। आपको इसके लिए समय देना पड़ेगा, धैर्य रखना पड़ेगा, तभी आप आगे चलकर इस काम को अच्छी तरह से कर पाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। और इसी तरह से Poultry farming से रिलेटेड वीडियो हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं। और अगर आप भी Poultry farming में इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि जब भी हम अपने चैनल पर वीडियो डालें सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे।
हैं। तो ठीक है, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।